ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Integrated Disease Surveillance Program या जिसको हम कहते हैं IDSP क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, कुछ भी लिखने की जरूबत नहीं है क्लास के नोट्स आपको description box में दे दिये जाएंगे, वहां से आप direct download कर सकते हैं तो शुरू करते हैं हमारे concept of health and disease वाले chapter का topic या national health program का topic मैं इसको concept of health and disease वाले chapter में रखता हूँ, क्योंकि वहां पर हम monitoring and surveillance पढ़े हैं इसलिए surveillance के बाद मैं इसको पढ़ना चाहूँगा integrated disease surveillance program तो शुरू करते हैं हमारे concept of health and disease वाले chapter का अगला topic that is integrated disease surveillance program या IDSP ठीक, अब आप बोलोगे कि यार ये प्रिविंटिव मेटसी नहीं, आप्सेट्रिक, पेडियाट्रिक्स, जेडियाट्रिक्स पढ़ा रहे थी बीच में IDSP डाल दिये, तो क्यों डाला मैंने यहां पर IDSP, हमने पहले पढ़ा है ICDS और IMNCI, और इसलिए इससे मिलते जुलता पढ़ लेना ना, तो आपको confusion दूर हो जाएगा कि भाईया, इसकी चीज़े उसमें नहीं है, उसकी चीज़े इसमें नहीं है, एकदम ही अलग चीज है, in fact जब मैं notes में डालता हूं, तो इसको chapter ही अलग डाल देता हूं, जिससे कि कोई confusion ना हो, इसलिए आज का हमारा जो topic ह है, that is integrated disease surveillance program, ठीक, कब आया था, सबसे पहले चीज़, कब आया था, ये 2009 में आया था, क्यों आया था, हमने क्या किया, इसमें शब्द देखना, integrated disease surveillance, तो हमने अलग अलग बीमारियों को, का जो surveillance चल रहा था, उनके लिए हमने एक approach इस्तमाल की, जिसमें हमने अलग अलग तरह के, हमने lab level पे किया, हमने medical officer के level पे किया, हमने अलग-अलग health sectors को integrate किया, और सारे sectors को मिला के, अलग-अलग तरह के surveillance को मिला के, हमने बहुत सारी बीमारियों को एक साथ धोनने का या surveillance करने का प्रयास किया, that is integrated disease surveillance program, इसका मुख्य उद्देश ही क्या था, इ signals मिल सकें, किसी भी बीमारी के outbreak के पहले, जिससे कि हम उसके लिए effective response technique का पहले से तयार रह सकें, कि भाईया, in case अगर outbreak होता है, तो हम उसको अच्छे से respond कर सकें, या in fact outbreak होने से भी बचा सकें, और उसके लिए हमको early warning signals को detect करते आना चाहिए, और उसी के लिए हम surveillance कर रहे है Got it? तो IDSP 2009 और क्या early warning signals के लिए ये था, अब कोई भी national health program जब आप पढ़ते होना, तो आप उसका administration ज़रूर देखते हो, कि administration के तहट या staff के तहट क्या-क्या लोग आते हैं, तो इसके administration पे अगर हम national level या central level की बात करें, तो होता है central surveillance unit, पूरा surveillance का program है, तो हर चीज में surveillance आ होता है, national center for disease control से integrated होता है, state surveillance unit, state surveillance unit सारे के सारे state के headquarters, सारे state में headquarters होते हैं, और district surveillance unit जो होती है, हर district level पे आपको मिल जाएगी, ठीक है? तो integrated disease surveillance program का national level, state level और district level पे एक-एक unit होता है, तो national center for disease control, हर state में headquarters और हर district में, ठीक है? यहाँ पर नीचे देखना, आप जब इसकी site पे जाओगे, तो integrated disease surveillance program जो है, उसमें आप दिखोगे कि वो national center for disease control के तहत, director general of health services में आता है, और कौन सी ministry? Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा संचालित किया गया है, समझ गया है? तो यह सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, बहुत-बहुत-बहुत important चीज़ क्या याद रखनी है? इसका भाईया logo, logo इसका याद रखना कि यह आपको प्रत्वी देख रही है, प्रत्वी में आपको तीन लोग यह क्यों? क्योंकि हम तीन तरह के सर्वलेंस वहाँ पे देखते हैं, तो वह हम देखेंगे आगे तीन तरह के सर्वलेंस भी, तो तीन लोग मिलके ID, SP कर रहे हैं, ठीक है? याद रखना, इसका logo आपको स्पॉर्ट्स में भी पूछा जाता है, और MCQ तो Image Based आई सकता है, got it? अब हमने यह देख लिया कि उसका administration क्या है, हमने यह देख लिया कि भई उसको क्यों शुरू किया गया था, अब हम यह देख लेते हैं, जब administration देख लिया तो इसकी reporting units क्या है? कहां से जो हमको data मिलता है इसका? कहां से हमको ID, SP से related सारी जानकारी मिलती है? कहां से हमको सारे cases की जानकारी मिलती है यह यह सिंड्रोम्स यह यह केसे यह बीमारी ओके प्ले वो होता है हमाई पास दो है public sector है private sector है यह हमने कहां पढ़ाता है यह हमने health care delivery system में पढ़ाता उसका video हमने health care of the community वाली playlist में जाओगे वहां पे शेर किया हुआ है तो health care delivery system पढ़ाता मिलें तो व्हीयवेट सोते हैं तो पब्लिक सेक्टर में रूरल यानगे की ग्रामीन च्छेत य्या गाउ में कि जो डेटा होता है कि कि इसी समेล in CHC याने Community Health Center या फिर सामुदा एक स्वास के इन से अर्बन शेहरी लेवल पर हम अपना डेटा कहां से लिखे आएंगे यहां से हम सारी जानकारी एक अतित करेंगे शेहर की समझ गए तो पब्लिक सेक्टर की जानकारी सारे गाउं में CHC से और शेहर में सकारी में जारे होंगे तो प्राइबेट सैक्टर में गाउं से कहां से लेंगे घाउं की जानकारी हम की जानकारी उननें में प्राइवे प्राइवेतर शेरी ज्यागरें कार देकै। उसके लावा NGO's जो काम कर रहे हैं शहर में उनसे भी सारी जानकारी हम लेंगे तो इस तरह से हम सारी जानकारी लेते हैं कि भाया प्राइवेट सेक्टर और गवर्मेंट सेक्टर में कौन-कौन से केसी आए कैसे कैसी केसी आए साइनन सिम्टम्स वाले सारे ठीक तो हमने रिपोर्टिंग उनिट देख लिए रिपोर्टिंग उनिट में दो चीज़ देख लिए हमने कि भाया पब्लिक सेक्टर में क्या है प्राइवेट सेक्टर में क्या है पब्लिक सेक्टर में भी गाओ में शेहर में डिस्टिक होस्प अब इसका नाम क्या है प्रोग्राम का नाम है इंटीग्रेटिड डिजीज सर्वलेंस प्रोजेक्ट तो हम पहले देखेंगे इंटीग्रेशन क्या किया फिर देखेंगे डिजीज सर्वलेंस कैसे किया जानकारी तो हमको मिल गई कहां कहां से कहां कहां से यह जानकारी हमको मि हेल्थ सेक्टर और नॉन हेल्थ सेक्टर दोनों का इंटीग्रेशन किया दोनों की हेल्प ली जैसे हेल्थ सेक्टर में तो हमाई पास पूरे हस्पताल हैं हेल्थ वरकर्स हैं उन सब के अलावा हमने नॉन हेल्थ सेक्टर जैसे की टीचिंग सेक्टर है स्कूल स्कूल टीचर इनकी भी मदद ली, हमने Agriculture Sector है, Farmers, सरपंच वगरा इन लोगों की भी मदद ली इन सब की मदद ली हमने Disease को Surveillance करने में ऐसे ही Non Communicable Disease Surveillance और Communicable Disease Surveillance दोनों को Integrate कर दिया हमने कि भैया अलग-अलग Surveillance सिस्टम चल रहे थे non communicable disease के लिए अलग चल रहे थे communicable disease के लिए अलग चल रहे थे उन दोनों को भी integrate कर दिया कि भाई आज आओ चलो मिलके हम disease surveillance करते हैं दोनों को मिला लो और देखो कि कितने cases है ठीक उसके बाद हमने private sector और NGOs का integration किया कि भाई या public sector में तो ठीक है हमको सारी जनकारी मिल जाएगी सरकार के दोरा private sector के integration कैसे करें देखो private practitioner अपना अलग चलते हैं private hospitals अपना अलग चलते हैं NGOs अपना अलग चलते हैं तो इन दोनों को हमने मिला दिया इन दोनों को हमने बोला भाईया आप लोग मिल के काम करो मिल के से केसे कौन-कौन से बिमारियों के आ रहे हैं तो हमने इंटीग्रेशन किया प्राइवेट सेक्टर और एंजियों का उसके बाद हमारे पास मेडिकल कॉलेज तो थे हमने इनको इंटीग्रेट कर दिया तो हमने पास इनको को स्टुडेंट लेवल पे भी सारी जनकारी मिल गए कि स्टुडेंट्स में भी ये बीमारिया मिल रहे हैं तो हमने यहां भी इंटीग्रेशन किया समझ गए इंटीग्रेशन, health or non-health sector communicable, non-communicable disease private or NGOs, medical colleges और दूसरे colleges, इन सब का हमने मिला के इंटीग्रेशन किया और इन से कहा कि अब आपके यहां जितने भी cases आ रहे हैं silent symptoms वाले आ रहे हैं वो हमको बताओ तो बताना क्या है that is surveillance का classification कैसे किया है, integration तो हमने बता दिया किसकिस level पर किया है लेकिन नाम क्या है, integrated disease surveillance project तो यह disease का जो surveillance कर रहे हैं, उस surveillance में क्या करना है वो बहुत important है और इसलिए इसके बाद वाली जो slide आएगी वो बहुत important है पहले हम surveillance देख लेते हैं कैसे करते हैं IDSP में तो surveillance के तहत हर 14 दिन में data collect किया जाता है और उनको publish किया जाता है monthly basis पे कि भई एक अपुनने मानलो की 14 तारिक को ले लिया सारी जगों से डेटा और 28 तारिक को data ले लिया और फिर आपने 31 तारिक को सारा का सेरा data publish कर दिया कि भई यहां यहां यह यह मिले यह data कहां से लिया है याद है ना हमने reporting यूटिनेट बताई थी CHC, district hospital, medical college private practitioner, private medical college NGOs यह लोग कहां बताएंगे district level पे district surveillance unit को बताएंगे state फिर यह state level पे बताएगी state surveillance unit को फिर national level पे बताएगी integrated national center for disease control को तो ऐसे सारी सारी जनकारी आगे बढ़ेगी ठीक है तो क्या आप करेंगे हर 14 दिन में data एकत्रत किया जाएगा और फिर हर मन्त की आखिर में या मन्त की शुरुगात में सारा का सारा data publish किया जाएगा ठीक मगर ये तो 14 दिन वाला हो गया मगर weekly भी disease surveillance किया जाता है weekly भी कुछ diseases के surveillance किया जाता है और वो कौन सी disease होती है वो epidemic prone disease जो होती है ऐसी diseases जिनका outbreak या epidemic हो सकता है उनका data हम weekly लेते हैं कहां से? वो इस सारे centers से sub center यानि कि उपस्वासकेन यानि कि प्रात्मिक स्वासकेन CHC Community Health Center या सामुदाइक स्वासकेन District Hospital और Medical College ठीक है? sub center या उपस्वासकेन PHC Primary Health Center या प्रात्मिक स्वासकेन Community Health Center या सामुदाइक स्वासकेन District Hospital जिला जिकित साले या Medical College इन सभी से हम हर हफते data लेते हैं ऐसी बीमारियों का जिनका जिनके chances होते हैं कि वो epidemic करा सकते हैं या outbreak करा सकते हैं epidemic क्या होता है? यह हमने disease control वाले chapter में epidemiology वाले chapter में जो हमने disease control वाला part है उसके अंदर हमने endemic, epidemic और pandemic को discuss किया है वहाँ से आप direct देख सकते हो ठीक? इन चौट epidemic क्या होता है? epidemic का मतलब होता है जितना हमने सोचा है उसके मुकाबले कहीं ज़्यादा cases मिलने लगे that is epidemic ठीक? तो यह समझ गए disease surveillance कैसे करते हैं IDSP में? नॉर्मली तो हर 14 दिन में data लेते हैं और हर महीने publish करते हैं मगर ऐसी बीमारिया जो आउट्रेक करा सकती है या epidemic करा सकती है उनका data हम weekly लेते हैं वोई सबसेंटा PHCC, CHC District Hospital वोई जो हमारे reporting sites थी वहीं से ठीक है? तो यह तो हो गया आपका surveillance अब यह जो आपने कहा ना कि हम data लेते हैं हर 14 दिन में यह data लेते हैं उनका करते क्या है वो भी important है और वो आता है components में IDSP के components क्या है सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है आपको data को collect करना है data कहां से collect किया आपने वो रूरल और अर्बन से CHC, PHC और District Hospitals यहां से आपने data पूरा का पूरा आपने data entry कर ली किसी software में update कर दिया उसके बाद आपने उस data को analyze किया और पता लगाया कि कौन सी बिमारी के ज़्यादा आए कौन सी बिमारी के कम आए कौन सी बिमारी बढ़ रही है कौन सी बिमारी कम हो रही है आपने analysis कर लिया उसके बाद आपने follow-up action plan बनाया और follow-up किया कि भई जो बीमारी बढ़ रही है उसके लिए जो भी services दी जा रही थी उनको और बहतर करो जिससे कि वो उतनी ना बढ़े और सबसे आखरी में होता है feedback कि भई है जहां जहां आपको लगा है कि इन इन छेत्रों में बीमारियां ज किया follow-up किया feedback किया ठीक है तो c2 a f2 दो c है collection and compilation a से analysis और f से follow-up और feedback ठीक है तो ऐसे आप याद कर सकते हो यह हो गया आपका component अब सबसे main slide जो है IDSP की वो यह है यह क्या है हमने बार-बार करना surveillance करना surveillance करना surveillance करना तो यह surveillance जो करना है इसको तीन भागों में भाज़ित किया गया surveillance को पहला है syndromic surveillance दूसरा है probable case surveillance और तीसरा है lab surveillance क्या होता है कौन करता है और कौन-कौन सी बीमारियों के लिए करते हैं यह हम देखेंगे इसमें पहला syndromic surveillance जो होता है syndromic surveillance में आप सिर्फ syndroms देखते हो कहीं यह syndrome यह sign and symptom तो नहीं मिल रहे है और फिर उसको आप report करते हो कि भाई जो आपकी reporting side थी वहाँ पर अब यह जो sign and symptom मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं यह सब लोग कौन देखेंगे यह मुखिता जो होता है न पैरा-medical personal या health workers जैसे कि सब्सेंटर्स वगरें बैठे रहते हैं पैरा-medical personal होते हैं वो लोग देखते हैं यह चीज कि भाई यह sign and symptom की cases आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं जैसे कि मुखिता इसमें 6 syndroms लिए गए हैं अक को सब्सेक्ट होसकते हैं रहे हैं यह यह सब्सक्ते का सकते हो कि प्रीस नाम याद रखने हैं, Unusual Syndrome, फिर Jointis, Diarrhea, AFP, Fever और Cuff, इसको याद करने के लिए, हम देखते हैं ना बार्सलोना है, बार्सलोना में हमारा मैसी खेल रहा है, उसके बाद हम जो अलग-अलग football clubs होते हैं, उनके बारे में देखते हैं, इंडिया में भी है, अपना Mohan Bagan FC है, उसके अलावा Goa FC है, FC for football club, तो football club, imagine करो, कि अगर doctors का football club हो, तो सारे doctors मिलके अपना football club बनाएं, in fact, junior doctors मिलके, तो कैसे क्या नाम रखेंगे, तो JDA, Junior Doctor Association का football club अगर बन जाए, काफी unusual होगा, वो राइट, मतलब ये चीज़ आपको काफी unusual रगए ही, कि बढ़ियां, एपरिन, एपरिन, स्टेटो डालके भाई, फुटबाल खेल रहा है, फुटबाल हाथ में लिए हुआ है, तो that is very unusual, तो ऐसे याद कर सकते हो, unusual JDA FC, unusual है ना JDA का football club, तो unusual JDA FC, unusual stand for unusual syndrome, J stand for jointis, D stands for diarrhea, A stand for AFP, F stands for fever, and C stands for cough, समझ गए? तो unusual JDA FC, याद रहेगा? तो इस तरह से आप याद कर सकते हो, कि भाई, syndromic surveillance में, जो 6 syndroms थे, वो कौन-कौन से थे? ठीक? उसके बाद आता है, probable case surveillance, तो probable case surveillance में ना, मुक्यता ये surveillance जो है, वो medical officer, क्योंकि उसने देख तो लिए, ये सारी चीज़े बता दी, भाई, report कर दी, health worker ने, paramedical personnel ने, ये ये symptom मिल रहे है, अब हमारा medical officer, जो doctor है, वो probable case बनाएगा, भाईया, ये malaria है, डेंगू है, चिकन गनिया है, टाइफाइट, कॉल, राशी गिला, लेप्रोसपाइस, हैपटो, हैपटाइटिस, डिप्तीरिया, मैनिंगो, कुकल, मैंजाइटिस, ये सारी बीमारियों का probable case surveillance जो है, वो medical officer करता है, medical officer का काम होता है, भाईया, probable case बना के दे दो, कि ये हो सकता है, उसके बाद lab investigation कराएगा, उसके बाद lab personal lab surveillance कराएगा, lab surveillance क्या होता है, ये lab वाले जो technician होते हैं, lab personal होते हैं, ये करते हैं, इनमें ये क्या, उनके पास lab में जो cases आएंग उसके basis पे वो बताते हैं, malaria, डेंगू, चिकन गुनिया, acute dairyal disease, typhoid, enteric fever, leptospices, hepatitis, diphtheria, meningitis, ARI, in fact dog bite के भी आते हैं, acute insufflitis, pertuses, pyrexia of unknown origin, pneumonia, AFP, snake पर बहुत सारे हैं, तो याद क्या रखने हैं, याद रखने हैं, कि जो surveillance है, कौन सा surveillance कौन करेगा, ठीक है, कैसे याद हैं, भाई, जो हमारा syndromic surveillance है, वो paramedical करेगा, जो probable case surveillance है, वो medical officer करेगा, और जो lab surveillance है, वो तो lab personally करेगा, ठीक है, तो ऐसे याद कर सकते हो, आपका SP, PM, LN, ठीक है, तो ऐसे याद कर सकते हो, कि भाई, कौन सा surveillance कौन करेगा, अब इसमें सबसे important, इस slide में जो है ना, वो है ये छे syndroms, इनको याद रखना, एक ये चीज़ याद रखनी है, दूसरा कौन करेगा, कौन सा surveillance, ये याद रखना है, तो syndroms कौन देखेगा, paramedical या health workers देखेंगे, और उसके बाद, probable case कौन बनाएगा, probable case, but obviously medical officer बनाएगा, और lab वाले, lab से लेटें से लेटेंस, तो lab के तो laboratory personnel ठीक है, और छे syndrome कौन से है, तो unusual JDA, that is unusual syndrome, joint is diarrhea, AFP, fever, cough, समझ गए, तो ये पूरा का पूरा है, classification surveillance का कि कैसे, इतनी सारी बीमारियों का, एक साथ surveillance क्या लिया जाता है, एक साथ इतनी सारी बीमारियों का surveillance is, integrated disease surveillance, समझ गए, तो इसले इसका नाम रखा है, integrated disease surveillance program, got it, तो सबसे अक्री में ये पूरा तो हो गया, उसके बाद थोड़ी सी और चीज़ा, IDSP के तहट आपको पति होने चाहिए, एक है CBHI, भाई, ये CBHI क्या है, CBHI, CBI नहीं है, याद रखना, CBI का एक छोटा सा format, that is CBHI, that is Central Bureau of Health Intelligence, Central Bureau of Health Intelligence का का काम होता है, कि भाई, IDSP का follow-up रखना, कि भाई, कैसे हमने जो सोचा है, वो सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कुछ कमिया तो नहीं है, कुछ खामिया तो नहीं है, तो उसके लिए होता है, Central Bureau of Health Intelligence, किसके तहट वही, जिसके तहट अपनारा IDSP था, that was Director General of Health Services and Ministry of Health Welfare, उसके तहट हमारा ये CBHI आता है, इसका लोग उसके लाबाए, एक और पॉइंट याद रखना है, इसमें, that is, Integrated Health Information Program, IHIP, इसमें क्या किया, हमने डिजिटलाइजेशन कर दिया, सारे हेल्थ रिकॉर्ड का, वो हमने देखा था, इतना सारा सर्वलेंस किया, केस रिपोर्टिंग होई, अलग-अलग रिपोर्ट किया, फ इस, Integrated Health Information Program, किस के ताहत है, वो ही Integrated Disease Surveillance Program के ताहत है, जो की Ministry of Health and Family Welfare के ताहत है, समझ गए, तो इस, Integrated Health Information Platform, और CBHI is Central Bureau of Health Intelligence, ठीक है, अब Surveillance पे भी एक सवाल कभी-कभी पुछ ले जाता है, भाई-बहया, रेगुलर सर्वलेंस कौन से बिमारियों का होता है, सेंटिनल सर हमने पहले concept of health and disease वाले chapter में discuss कर चुका है, इसी के थोड़ा पहले, आप चाहो तो playlist में जाके, concept of health and disease के playlist में जाके दे सकते हो, सर्वलेंस क्या होता है, सेंटिनल सर्वलेंस क्या होता है, यहां पे सिर्फ नाम कि सेंटिनल सर्वलेंस कौन-कौन से बीमारियों के लिए इन सब के लिए regular surveillance चलता रहता है, got it? तो इतनी चीजें आपको पता होने चाहिए IDSP के तहत कि भहिया, इसके कौन-कौन से IDSP में कि भहिया, IDSP में कब आया था, administration क्या होता है, reporting units क्या है, integration क्या किया, surveillance कैसा होता है, components क्या-क्या है, classification में बहुत important है, syndromic surveillance, तो syndromic surveillance, probable case surveillance, lab surveillance, syndromic में भी उच्छे syndrome कौन से हैं, और ये तीनों surveillance कौन-कौन लोग करते हैं, और CBHI और IHI भी थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक? तो जाकर मैं बात करूँ सवाल की, तो भाई साहब, IDSP, theory की बात करें, तो star question है, आपको कहीं न कहीं, sessional, PU या university exam में पूछा ही जाएगा, वहां नहीं पूछा जाएगा, तो sports में पूछ लिया जाएगा, वहां नहीं पूछा जाएगा, तो आपको theory why वा में पूछ लिया जाएगा, बहुत important question है, पूछे जाएगा कहीं न कहीं, और कहीं बार तो नहीं पता, IDSP का full form नहीं बता पाते हैं लोग, यह integrated disease surveillance project, यह तीन लोग ने मिलके, वो तीन तरह के surveillance थे न, तो यह हमारा syndromic surveillance समझ लो, यह हमारा probable case surveillance समझ लो, यह हमारा lab surveillance समझ लो, तो तीन लोग मिलके surveillance कर रहे हैं, integrated disease surveillance program, सिंपल क्या मुश्किल समझ नहीं आता मेरे को ठीक अगर मैं बात करूं वाइवा की तो वाइवा में आपसे जो पूछा जाता है वो है कि भाई सहाब आप integration किस किस चीज़ का किया यह बताओ तो integration में पता होना चाहिए इसमें याद रख लेना भाईया कि स्पॉट्स स्पॉट्स में आपको यह लोगों दिया जा सकता आईडी एसपी का तो आपसे बनना चाहिए वाइवा में इंटीग्रेशन पूछ लिया जाता है आप से कि एस स्लाइड प्रोण डिजीज है तो इस स्लाइड पर वाइवा आता ही है कि भाईया क्लासिफाइग एक तो तीन में किया गया है syndromic probable case और lab में अगला वाईवा को question कि भाईया वो 6 syndrome कौन से हैं तो unusual JDAFC उसके बाद वाईवा पूछ ले जाता है syndromic surveillance कौन करता है probable case surveillance कौन कर सकता है तो ये भी आपसे वाईवा में पूछ लेते हैं ठीक अब mcq की बात करते हैं mcq में जितने भी underline part आपको हमारे notes और slides में मिलेंगे वो सभी pg entrance exam में पूछे गए mcqs हैं तो हमको mcq के नाम पर याद रखना हर line यहाँ पर हर line पर आपको mcq मिलेगा जैसे कि for example पहली चीज की आपको integration integration इस पर कौन-कौन से mcq है इस पर सवाल आपसे पूछे जाते हैं तो चारों लेवल आपको mcq के पता होने चाहिए कि भाई integration आपको adsp में इन इन चीजों में किया जाता है उसके बाद mcq जो बनता है वहर 14 दिन में आपको data collect करना है इस पर mcq बनता है उसके बाद syndroms भाई सब syndroms पे भी mcq बनता है कि जॉइंडेस, diarrhea, afp, fever, cough इस पर भी आपको mcq बनता है mcq आपको इस पर भी बनता है कि भाईया medical officer कौन से surveillance करता है तो probable case surveillance करता है इस पर भी mcq बनता है cbhi और integrated health information platform इन दोनों पर mcq बनता है कि भाईया यह क्या होता है या इसका मतलब क्या है तो और अगर image based आएगा तो आपको इस पर mcq आ सकता है कि भाईया यह image कहें कि है तो यह cbhi और आपको इसके idsp जो है उसके logo पर भी mcq बन सकता है तो यह भी पता होना चाहिए ठीक तो इतनी चीजें है जो आपको । यह केना चाहिए integrated disease surveillance program में पता ही होनी चाहिए थैंक यू